डिलो फ्रेंड दिजीज मुके सब बताने वाला हूँ इसके लिया आपको क्या करना होगा कि चैनल को सबस्क्राइब करने रहे हैं ताकि मैं जब भी वीडियो डालू आपको रेगूलर मिलता रहे है और अको कोई वीडियो मिस न हो जाए बेल आइकन को जोड़े दबा दीजेगा इससे पर चल जाया कि मेरा वीडियो आ चुका है और आपको सबसे पहले मिल गाएगा ठीक है तो चले वीडियो की तरब स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो मैं बताऊंगा एरिया ओफ पेंट फॉर बाउंडरी वाल मतलब यह जो ब तो उसी एरिया को आज निकालना हम लोग सिखेंगे इस ड्राइंग से इस प्लान से ठीक है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो यह देख लिजी यह लिखा हुआ यहाँ पे एरिया ओफ पेंट फॉर बाउंडरी वाल सबसे पहले हम क्या करेंगे इसके आउटर वाल मतलब एक्स्टरनल वाल और इंटरनल वाल पे जो पेंट होगा उस एरिया को निकाल लेंगे उसके बाद हम लोग इस वाल टॉप क पर जो वाल के टॉप पर जो रंग होने वाल है उसका भी अरिया निकालेंगे तो पहले हम लोग क्या करते हैं फॉर इंटरनल एंट एक्स्टरनल वाल पहले यह निकालने तो इस वाल का अगर हम लेंथ निकाल लें अंदर का प्लस बाहर का उसको लेंथ निकाल लिए और इ तो यह देखिए इस section को अगर आ फॉलो करोगे जो वीडियो मेरा regular देख रहा है उनको तो पताई होगा इसारा फिर भी जो नय है उनके लिए बता देता हूँ यहां पर मैंने height पकड़ा है जहां पर मेरा पूरा रंग होने वाला है यहां पर प्लास्टर हुआ है तो प्लास् है 1.8 मिटर मतलब 800 मिलिमीटर तो 1.8 मिटर तक मेला यह प्लास्टर होने वाला है ठीक है तो हम लो भूण हाइट पक्रेंगे 1.8 मिटर इस पर माना पेंट होगा तो हाइट आपको पादा चल गया चलिए अब लेंद्ध पता कर लेते हैं लेंद्ध पता करने के लिए आप का डिस्टेंस कितना है 10 मिटर मतलब यह इन कॉलमेंट से कॉलमेंट तक आपका है 10 मिटर यहां से लेके यह आउटर तक आपका 10 तो यह देख लीजिए यह तीन पैनल हुआ मतलब 3 3 3 9 और 500 का चार कॉलम मतलब एक मिटर तो नो और एक दस मिटर वही दस मिटर यहां पर है इसी तेरी कि इसको भी करके आप देख लेना आपका आएगा 13.25 मिटर तो चलिए अप एरिया निकालता हूं मैंने पहले से सारा लि सब्सक्राइब लेंट एक इंटर्नल का निकालेंगे अब देखिए मैं मिलाता हूआ चला जाओंगा थिक है सबसे पहले हम लोग इधर से स्टार्ट करते हैं लेप साइट से तो यह वाल्ल मेरा कितना लंबा है बाहर में बाहर का मैं पहले ले रहा हूं यह बाहर का तो इधर का बाहर और इधर का बाहर, तो 10 x 2 हो गया, मैंने वही यहाँ पे लिखा है, देखिए 10 x 2, ठीक है, प्लस 13.25 क्या है, 13.25 अपका यहां से लेके यहां तक का यह length हो गया, ठीक है, बाहर का, तो 13.25 यह भी आ गया, तो हमारा बाहर का यह साइड हो गया, यह हो गया औ तोटल मेरा कितना था टोटल था 13.25 आप ऐसे देखिए मैंने यहां पर करके रखा है 10 मिटर मतलब आपका यहां से लेके यहां तक है 10 मिटर प्लस इस कॉलम में भी तो यहां पेंट होने वाला है ना इस पेंट होगा तो 10 मिटर और यह.25 मतलब धाइसे में यह तो इसको और कर दोगे तो आपका आएगा 10.25 तो 10.25 मेरे लिखा है हमारा external wall का सारा length निकालना हो गया अब internal wall का length निकालेंगे तो internal wall हम भी left size सुरू करते है यहां से चलिए पहले देखिए हम लोग क्या करेंगे इसमें एक चीज़ जहां दीजेगा मैं यह total length नहीं लोगा भी फिलहाल म मतलब यह column का जो यह 250 mm है इसको अभी less कर दूँगा बच्चों लूंगा मैं यहां से लेके यह अंदर तक का ठीक है तो यह कितना हैगा total है मेरे 10 meter 10 meter से 200 यह minus होगा और 200 यह minus होगा ठीक है तो कितना बचेगा यह वाला 9.5 9.5 into 2 कर दिया क्योंकि इधर का अंदर का part है और यहां तक है तो हमारा हो गया 9.5 into 2 अब हो गया यह वाला पार्ट तो यह पार्ट हम लोग कैसे निकालेंगे हम लोग टोटल पता है total से 200 इधर माइनस कीजिए और 200 से 0.25 मैनस 0.25 मिजास माइनस तो 13.25 में 0.25 मिजास माइनस करो 0.25 मिजास माइनस करो आपका आजाएगा द इधर से ये 250 माइनस कर देना है ये टोटल 10 मिटर है इधर से आपको 250 माइनस कर देना है तो ये बचेगा आपका कितना 9.75 तो देखे मैंने यहाँ पे 9.75 लिखा हुआ है अब बचा ये दो पार्ट मतलब कॉलम के इस फेस पे और इस फेस पे भी तो आपका पेंट होने वाला तो टोटल अट करदोगे तो आपका जो आने वाला है वो लेंट ऑफ वाल आएका टोटल एक्सटर्नर और इंटर्नल का मिलाकर तो आपका आया है 85.5 मिटर हमारा टोटल लेंट अफ उसंद यहां दिखा दिया था कि 1.8 मिटर इसका हाइड है जहां तक हम रंक करेंगे तो ह सब्सक्राइब तो यह देख रहे हो ना यह वाल है वाल के उपर मैंने कोपिंग पक रहा है पीसी का ठीक है तागि कोई भी अगर यहाँ पे आप ग्रिल लगाओ या कुछ भी लगाओ अच्छी तरीके से इसमें क्लैम फूट सके अच्छी तरीके से फिक्स हो सके अगर बीक अब करते हो तो खुल जाने का फट जाएगा ब्लॉक रहेगा तो जब आप अंकर फास्टनर करोगा या कुछ करोगा तो फट जाएगा वोची वाट यह PCC या आपको मिल जाएगा और क इतना चोड़ा तक होगा जितना आपका वाल का थिकनेस होगा उतना वह होने वाला है प्लाश्ट है तो वही निकाल लेता है तो आपको लगे है कि जो मेरा यह आया एक्स्टेर्णल इंटर्णल का उसको अगर डिवाइड बेट टू कर देंगे तो यह यह निकल जाएगा 10 इंटू 2 क्यों यह 10 मिटर का है तो यह पार्ट और यह पार्ट आ जाएगा इसके ऊपर का पार्ट अप एरिया को क्या किये है रंग कर दिये ठीक है तो यह ले लिए हम लोग 10 इंटू 2 दोनों साइट का वाल आ गया अब लेंगे यह वाला पार्ट तो यह वाला पार्ट प्रफिय चों हम लोग अभ़ी मिस्टेक करता है क्या मिस्टेक करता है राओ उन लोग क्या करते हैं पूरा यहां से लेकिर यहां तक पुरा ले ले restaurants करेंगे लेकिन नहीं इस column के area हम लोग already इस wall में cover कर चुके हैं यहां से लेके इसके अंदर तक का निकालेंगे यह column को नहीं लेना है इसलिए आपको हमेशा ध्यान रखियेगा जब टॉटल तो आप लीजिए उसमें आपको माइनस कर देना होगा ये लेंथ मतलब 250 और ये लेंथ मतलब 250 तो 13250 में 500 माइनस करना होगा तो आपका जो आएगा वो देख लिजेगा 12.75 मिटर आएगा टिक एह मिलिमें में आएगा 1270 में तो यह होगया यह होगया और यह हो गया अब बचा यवाला पाट ठीक है तो यह आपको यह मैनस कर देना है डाई सो क्यूंकि यह वाला कॉलम औल रडी मैने यह टोटल टेन मिटर जब लिया था तो उसमनों अल्रेडिय आचुका है तो यह कितना हो जाएगा 9.75 ठीक है तो देखिए चलिए देखते हैं 9.75 यहां पर लिखा हुआ है बस इसको आप एड कर दूँ पहले यह मल्टिप्लाई कर देना इसको एड कर देना तो आपका लेंट आफ वाल निकल जाएगा ऊपर का तो 42.5 मीटर आगया विट ऑफ वाल मतलब यह जो वाल है उसका वीद कितना है थिकना है जौन पर शब्रिकोट करने वाले है तो आपको ने यह पर लेंट कितना है तो देखिए भूम जेख घ्रा में हम ने और अपको घृस के आए तो वही घृसा कि है वही तोब जाएगा है उसका मतलब यह हमारा एरिया है है 129 वा टॉप्र के यह 205 तो स्कॉर लिए है इसको एड किजेगा hausन कायर अलए स्कॉर टॉपकर और यह तो आपका n также कोras में भर बहुत कोई को करें प्लमीड एन तो इस वेलू को आपको वह घड़ा करते हैं तो इतना स्क्वार मीटर में कितना होगा इतना स्कौार मीटर में स्क्कॉर चाहरे मुंट्यू इंगे तो इस ते से हम पेंट का एरिया निकाल सकते हैं आपने ड्राइंग से ठीक है तो वीडियो अगर इस लेक्षर में कोई भी कन्फीजन है तो आप मुझे कॉमेंट में पूछो मैं जरूर रिप्लाई कर दूँगा ठीक है और आपका कुई सुझाओ है कुछ आप चाहते हो कि यहां इस ट चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए नोटिफिकेशन बेल को जरी दबा देजएगा इससे क्या हो कि मैं वीडियो आपको रेगुलर मिलता रहेगा आपको कोई वीडियो मिस नहीं हो जाएगा ठीक है और सीरीज का बीच कोई भी वीडियो अगर आप मिस करते हो तो बहुत कुछ मिस कर जाओगे बहुत कुछ आपको पता नहीं चल पाएगा तो इसके लिए आपको साब वीडियो देखना पड़ेगा ठीक है आप वीडियो पसंद आए तो लाइक जरू किंजेगा इससे मेरा होसला बड़ता है मनेवल बड़ता है और ऐसी वीडियो लाने क और एटीक है तो आज के लिए इतना इस वीडियो कुछ नहीं लेकर आउंगा तो तक अपरी बाए टाटा टेक केर करदं कर दो कर दो कर दो कर दो